हेलो इन्वेस्टर्स, तो बिना टाइम वेस्ट किए जानते हैं इस वीडियो का एजेंडा एंड पॉइंट्स के बारे में। तो आज के वीडियो में बात होगी Websol energy system company के बारे में, जिसमें हम देखेंगे न्यूज़, कंपनी डिटेल्स, कंपनी का एनालिसिस एंड साथ ही कंपनी के लिए बेस्ट लेवल्स। तो चलिए जानते हैं। तो पहले बात करते हैं कंपनी डिटेल्स के बारे में। तो Websol energy system solar photovoltaic cells and modules बनाने वाली इंडिया में लीडिंग कंपनी है। इसके साथ साथ ये फोटोवोल्टिक सेल्स बनाने में फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी भी है। कंपनी का ग्रोथ देखें तो वो एनुअली 30% का ग्रोथ दिखा रही है एंड साथ ही कंपनी के पास काफ़ी अच्छा 10 मेगावाट मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी भी है। तो जैसा हमने देखा कि ये फोटोवोल्टिक सेल्स प्रोड्यूस करती है जो कि सोलर एनर्जी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो जैसे कि फ्यूचर में रिन्यूएबल एनर्जी का ही बोलबाला रहने वाला है एंड कंपनी इससे जुड़े हुए इम्पोर्टेंट पार्ट्स बनाती है एंड उसमें नंबर वन भी है। तो इसका फ्यूचर ब्राइट अभी तो हमें दिख रहा है एंड साथ ही गवर्नमेंट भी इसी एनर्जी को सपोर्ट करेगी, तो ये एक अच्छी बात है कंपनी के लिए। तो कंपनी का बिजनेस हमें काफ़ी अच्छा दिख रहा है। अब देखिए अगर न्यूज़ के बारे में, तो आज कंपनी की मीटिंग हुई थी जिसमें कि कंपनी बोर्ड ने 50 करोड़ के right issue को मंजूरी दी है, यानी कि इसका फ़ायदा शेयर होल्डर्स को मिलने वाला है, जो कि वो एक्स्ट्रा शेयर ले पाएंगे कम प्राइस में। तो इसी बात पे वीडियो को एक लाइक तो बनता है, तो वीडियो को एक लाइक करें। हालांकि अभी इसकी और डिटेल कंपनी ने अनाउंस नहीं की है, जैसे कि रेशियो क्या रहेगा एंड रिकॉर्ड डेट के बारे में, तो वो आते ही हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो ये हुई कंपनी की न्यूज़। अब कंपनी के बेस्ट लेवल्स जानने से पहले बात करते हैं कंपनी के पास्ट परफॉर्मेंस की। तो पिछले एक दिन में कंपनी ने 0.5% का, एक वीक में 9% का एंड एक मंथ में कंपनी ने नेगेटिव 8% का रिटर्न दिया है, जो कि हम कह सकते हैं ये मार्केट की वजह से है, क्योंकि मार्केट पूरे का पूरा डाउन चल रहा था। तीन मंथ की बात करें तो 85% का, छः मंथ की बात करें तो 110% का, एक ईयर की बात करें तो 250% के आसपास एंड दो ईयर की बात करें तो 400% के रिटर्न कंपनी दे चुकी है। एंड पिछले पाँच ईयर में कंपनी ने थोड़ा सा कम 170% का रिटर्न दिया है। तो पाँच ईयर के अलावा हम देखें तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमें दिखाया है, लेकिन केवल ये पास्ट परफॉर्मेंस काफ़ी नहीं है। तो अब चलते हैं इसके फाइनेंशियल की ओर। तो नेट सेल्स की बात करें तो इसमें हमें काफ़ी उतार चढ़ाव दिख रहे हैं, लेकिन पिछले तीन ईयर की बात करें तो वो हमें परफॉर्मेंस थोड़ा स्टेडी होता हुआ दिखा है। तो टोटल इनकम में भी ऑब्वियसली वही बात हमें शो हो रही है। तो वहीं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो उसमें हमें कंपनी ने लॉस में भी दिख रही है, लेकिन लास्ट दो साल में कंपनी प्रॉफिट दिखा रही है। तो ये देख के हम कह सकते हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल हमें ओके ओके लग रहे हैं। तो ओवरव्यू निकाले तो कंपनी का फ्यूचर देखते हुए हम इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन फाइनेंशियल इतने प्रॉमिसिंग नहीं है। तो ये रिस्क आपको हमेशा ध्यान में रखना होगा एंड यही रिस्क देख के आप फ्यूचर के साथ जा सकते हैं। तो अब देखते हैं कि अगर इन्वेस्टमेंट हमें करना है तो किन लेवल्स को हमें ध्यान में रखना चाहिए। तो जैसा आप चार्ट पे देख सकते हैं, इसका सपोर्ट हमें दिख रहा है एक सौ उनचालीस से 140 का, जो कि शेयर अभी उसी के आसपास चल रहा है। एंड उसके नीचे का सपोर्ट देखें तो वो है 124 से 127 का, जो कि शेयर इसके ऊपर है तब तक हम इसमें अप मूव देख सकते हैं। तो आप इसे एज ए स्टॉप लॉस भी देख सकते हो। एंड अगर रजिस्टेंस की बात करें तो वो है एक सौ बहत्तर रुपीज़ के आसपास, जो कि इसके ऊपर जाने के बाद ही हमें नई तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो ये हुआ कंपनी का बेस्ट लेवल्स, जो कि आप हमेशा ध्यान में रख के चल सकते हैं। तो that's it for Websol energy system limited. तो आई होप आपको वीडियो में काफ़ी सारी जानकारी मिली होगी जो कि आपको काम आ सके। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए stock bajar चैनल से जुड़े रहे एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।